दोस्तों, आप सभी बिहार पुलिस नई भर्ती की बेसब्री से इंतज़ार कर रहे हैं, तो फाइनली आपका इंतज़ार खत्म हुआ। चलिए ऑफिशियली रूप से सब कुछ देख लीजिए, टोटल पोस्टों की संख्या सब कुछ आप लोगों को ऑफिशियल रूप से बताने वाले हैं। और दोस्तों, आप लोगों को आज से ठीक दो महीना पहले ही बिहार पुलिस भर्ती के बारे में यूट्यूब पर सबसे पहले बताए थे कि इस बार की भर्ती बिहार पुलिस के इतिहास में सबसे अधिक पदों पर रहने वाली है। बारह हज़ार पदों पर इस बार भर्ती होगी। ये जानकारी आप लोगों को आज से ठीक दो महीने पहले ही दिए थे और ये भर्ती जो है जुलाई महीने में ही आ जाता, लेकिन हुआ क्या कि चौरासी सौ पंद्रह पोस्ट का मेरिट जून महीने में दिया जाता, इसमें दो महीने का देरी किया गया, इसी कारण से भर्ती में भी दो महीने देरी हुआ। अब आप लोगों के पास तैयारी के लिए बहुत अधिक समय भी नहीं बचा हुआ है। भर्ती तो आ रही है, लेकिन आप कितने तैयार हैं आप कमेंट करके बताइए। क्या आप अभी से सीरियस रूप से तैयारी में लगे हैं या नहीं? जब भर्ती आएगी तो आपको बहुत अधिक समय बिल्कुल भी नहीं मिलेगा, फिर आपका लिखित परीक्षा में रिजल्ट नहीं होगा और जो बिहार पुलिस का सपना है पूरा नहीं हो पाएगा। तो इसलिए आप अभी से तैयारी में सीरियस रूप से लग जाइए। चलिए यहाँ से आप पहले फटाफट ये चीज़ें देखिए। यहाँ पर देखिएगा तो सिपाही से पुलिस निरीक्षक यानी कांस्टेबल से लेकर के इंस्पेक्टर तक समकक्ष कोटि के स्वीकृत एवं उपलब्ध पद दिनांक 31 जुलाई 2022 तक। आप देखिएगा तो ये बिल्कुल लेटेस्ट डाटा है। पुलिस निरीक्षक समकक्ष कोटि का यहाँ पर दिया हुआ है। यहाँ पर इंस्पेक्टर से रिलेटेड देखिएगा छः सौ चौहत्तर पोस्ट है, ये रिक्ति है। यहाँ पर उपलब्ध बल है, कितना स्वीकृत बल है और खाली देखिएगा यहाँ पर है। तो इंस्पेक्टर का पोस्ट प्रमोशन से भरा जाता है। इसके बाद यहाँ पर देखिएगा पुलिस अवर निरीक्षक यानी पुलिस सब इंस्पेक्टर, ये एसआई से रिलेटेड पोस्ट हो गया। एसआई में यहाँ पर परिचारी सार्जेंट का पोस्ट, ये दरोगा की भर्ती दी जाती है। तो इसमें आप देखिएगा तो सतासी सौ सोलह सीट दरोगा से रिलेटेड खाली, और इसमें क्या होता है कि पचास प्रतिशत सीट प्रमोशन से भरा जाता है और बाकी इस तरह से देखिएगा तो लगभग चार हज़ार सीट खाली है। इसलिए दरोगा की भी पच्चीस सौ प्लस पदों पर भर्ती आ रही है। तो इसका भी इंतजार आप लोगों को जल्दी खत्म हो जाएगा। और आज सुबह में ही दरोगा भर्ती के बारे में आप लोगों को सब कुछ जानकारी दिए थे। तो आप लोगों की ओर से ये पूछा जा रहा था कि बिहार पुलिस का क्या अपडेट है, बिहार पुलिस का कितना पद क्या कुछ है, इसके बारे में आप बताइए। तो चलिए अब bihar police constable से रिलेटेड देख लीजिए। इसके बाद यहाँ पर देखिएगा तो आंसू सहायक अवर निरीक्षक, ये भर्ती भी दिया जाता है बीपीएसएससी आयोग के माध्यम से असिस्टेंट सब इंस्पेक्टर स्टेनो का, इसमें भी 336 सीट है। तो लगभग इसमें 200 से लेकर के 250 पदों पर यह भी भर्ती दी जाएगी। इसका भी इंतजार आप लोगों को जल्द ही खत्म हो जाएगा। और यहाँ पर देखिएगा तो टोटल इस तरह से खाली पोस्ट है। अब चलिए बात करते हैं यहाँ पर पुलिस कांस्टेबल की। तो पुलिस कांस्टेबल से रिलेटेड यहाँ पर देख लीजिए। इसके बाद आप लोगों को कैसे क्या तैयारी करना है, उम्र सीमा का क्या कुछ कंडीशन है, कौन-कौन इस फॉर्म को भर पाएंगे या नहीं, सब कुछ आप लोगों को इसी वीडियो में बताने वाले हैं। और दोस्तों अगर आप सभी चैनल पर नए हैं तो फटाफट चैनल को सब्सक्राइब करके जुड़ जाइए। ऐसी खबरें आप लोगों को कहीं दूसरे जगह बिल्कुल भी नहीं मिलेगा, इसलिए आप सभी फटाफट चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और जुड़ जाइए। साथ में आप लोगों को तैयारी भी करवाते हैं। यहाँ पर देखिएगा हवलदार एवं समकक्ष कोटि के विभिन्न कोटि से स्वीकृत पद। तो हवलदार जो होता है हेड कांस्टेबल पोस्ट का नाम हो गया। तो हवलदार का देखिएगा स्वीकृत बल है पंद्रह हजार नौ सौ सत्रह। और इसके बाद यहाँ पर फिर से यहाँ पर 2013 में किया गया था एक्स्ट्रा, तो एक हज़ार उनचालीस, इस तरह सोलह हज़ार नौ सौ।
छप्पन हो गया। इसमें से मात्र यहाँ पर उनसठ सौ सीट ही भरा हुआ, यानी ग्यारह हज़ार छप्पन सीट खाली है। अब ये हवलदार का पोस्ट के लिए भर्ती दिया जाएगा क्या कुछ, तो हवलदार हेड कांस्टेबल का जो पोस्ट होता है कांस्टेबल से ही प्रमोशन होता है। अगर आपको जॉब में छः साल हो जाएगा तो यहाँ पर आप हेड कांस्टेबल बन सकते। फिर हेड कांस्टेबल के बाद हेड कांस्टेबल के बाद एएसआई पोस्ट पर प्रमोशन होता है। एएसआई से फिर आप एसआई दरोगा बनिएगा, दरोगा से फिर आप इंस्पेक्टर। तो अगर आप कांस्टेबल बनते हैं तो एसआई तक आप आसानी से पहुंच सकते हैं। अगर आपका जॉब प्रेफरेंस सब कुछ अच्छा रहता है, जॉब में जो आपका वर्क है सब कुछ अच्छा रहेगा तो बिल्कुल आप एसआई तक पहुँच जाइएगा। इसके बाद हवलदार में देखिएगा तो हवलदार चालक का भी यहाँ पर है सात सौ सीट खाली है, तो ये प्रमोशन से भरा जाएगा, जो पहले से ड्राइवर है उसी से रिलेटेड है। अब चलिए यहाँ पर पुलिस कांस्टेबल की बात करते हैं। पुलिस कांस्टेबल का यहाँ पर देख लीजिए, तो पुलिस कांस्टेबल का देखिएगा तो यहाँ पर सिपाही है, सिपाही यानी कांस्टेबल हो गया। स्वीकृत बल देखिएगा उनासी हज़ार आठ सौ बानवे है। सबसे अधिक पुलिस बल में जो सीट होता है कांस्टेबल का ही होता है, कांस्टेबल सबसे नीचे का पोस्ट होता है, तो उनासी हज़ार नौ सौ बिरासी total seat है। और इसके बाद 2013 में बयालीस सौ छिहत्तर और एक्स्ट्रा सीट इसमें जोड़ा किया। इस तरह से देखिएगा चौरासी हज़ार दो सौ अंठावन सीट बिहार में पुलिस कांस्टेबल का है। अब यहाँ पर देखिए कितना यहाँ पर कांस्टेबल है, तो टोटल नंबर ऑफ कांस्टेबल देखिएगा तो सड़सठ हज़ार तीन सड़सठ हज़ार सात सौ अड़तीस, सड़सठ हज़ार सात सौ अड़तीस यहाँ पर पहले से है, जॉब में यहाँ पर है। अब खाली सीटों की संख्या देखिएगा तो सोलह हज़ार पाँच सौ बीस, यानी बहुत ही अधिक पोस्ट खाली है। अब आपके मन में ये हो रहा होगा कि 16,520 है तो क्या 16,520 पर भर्ती दी जाएगी, तो सभी चीज़ों के बारे में आप लोगों को बताने वाले हैं। इसके बाद यहाँ पर ड्राइवर से संबंधित भी देख सकते हैं। और अगर दोस्तों आप लोग बिहार पुलिस की संपूर्ण तैयारी करना चाहते, क्योंकि भर्ती तो आ रही है लेकिन आपको भी भर्ती के लिए तैयार रहना पड़ेगा, तो इसके लिए आप जाइए फटाफट एप्लीकेशन से जुड़ जाइए। खास करके जो नए छात्र हैं नहीं पता रहता है कि क्या पढ़ना है, कहाँ से पढ़ना है, और यही समझने में लग जाता है, फिर अगली भर्ती का इंतजार करते हैं। तो अब अगली भर्ती देखिएगा तो 2023 में हो सकता है नहीं भी आए, 24 में भर्ती दिया जाए, तो इसलिए आप लोगों को हर हाल में इसी साल निकाल लेना है। इस बार सीट भी अधिक है, तो जाइए फटाफट एप्लीकेशन से जुड़ जाइए। और ये टारगेट बैच बहुत ही कम प्राइस पर उपलब्ध है, इसमें सभी विषय की तैयारी के साथ साथ पिछले तेरह साल का क्वेश्चन बैंक भी मिलेगा और सारा कुछ बिहार पुलिस के पैटर्न पर यह तैयारी होगा, जिससे आपका बिहार पुलिस में आसानी से रिजल्ट बन जाए। साथ ही आप सभी टेलीग्राम से भी जुड़ सकते हैं। टेलीग्राम पर प्रत्येक दिन चार से पाँच इंपॉर्टेंट टॉपिक फ्री में दिया जाता है। टेलीग्राम पर ये नहीं है कि कोई आपको चार्ज देना पड़ेगा, आप बिल्कुल फ्री में जुड़ सकते हैं। टेलीग्राम से जुड़ने के लिए आप Success Planet लिख करके सर्च कीजिए, टेलीग्राम पर आ जाएगा, वहाँ से जुड़ जाइए। इसके बाद बात करते हैं यहाँ पर सिपाही चालक की। तो सिपाही चालक की नंबर ऑफ पोस्ट देखिएगा तो अड़तालीस सौ उनचास टोटल स्वीकृत है, जिसमें से उपलब्ध बल जो है उनचालीस सौ छियानवे है और आठ सौ तिरपन सीट अभी भी ड्राइवर का खाली है। तो यानी इसमें से लगभग 700 से लेकर के 800 तक पदों पर ड्राइवर की भी भर्ती आएगी। बहुत ही जल्द ड्राइवर की भी भर्ती दी जाएगी। और ड्राइवर का भर्ती इसलिए भी दोस्तों किया जाएगा कि अभी आप देखिएगा बिहार में डायल एक सौ बानवे किया गया है, तो यहाँ पर इसको चलाने के लिए डायल एक हज़ार बानवे के नंबर टोल फ्री यहाँ पर चालू किया गया है, तो इसके लिए नया गाड़ी को खरीदा गया है। तो नया गाड़ी खरीदा गया है, डायल 112 बनाया गया है दोस्तों, डायल 112 के लिए। तो यहाँ पर नया गाड़ी बहुत सारे खरीदा गया, तो इसको चलाने के लिए नया ड्राइवर भी चाहिए, तो इसलिए ड्राइवर की भर्ती भी बहुत जल्द आ रही है, लगभग 800 पदों पर होगी। बाकी यहाँ पर आर्मेचर कंप्यूटर, तो कंप्यूटर से रिलेटेड भी भर्ती दिया जाएगा। 701 यहाँ पर सीट है, टोटल स्वीकृत है और यहाँ पर पूरा का पूरा खाली है। ये नया ही किया गया है, साइबर क्राइम को रोकने के लिए सिपाही कंप्यूटर का किया गया है। तो इसमें हो सकता है कि बारहवीं के साथ साथ कुछ कंप्यूटर का डिग्री भी मांगा जाए, तो ये भी भर्ती सी के माध्यम से बहुत ही जल्द आएगी। और यहाँ पर पूरा का पूरा देखिएगा तो खाली है। इसके बारे में आप लोगों को बताए थे आज से लगभग एक साल पहले 2020 लास्ट में ही ये पोस्ट क्रिएट किया गया था। तो यानी आप लोगों को जो भी जानकारी होता है हम आप लोगों को देते हैं, बिल्कुल फैक्ट के साथ बताते हैं, प्रूफ के साथ बताते हैं। तो इस तरह से देखिएगा कांस्टेबल से रिलेटेड टोटल जो सीट खाली है, जिसमें ड्राइवर सभी मिला करके उन्नीस हज़ार एक सौ अड़तीस सीट खाली है। और यहाँ पर देखिएगा तो स्वीकृति के बारे में भी बताया गया है, सृजन का प्रस्ताव गृह विभाग को भेजा गया, सारा कुछ यहाँ पर आप देख सकते हैं। तो यहाँ से आप ऑफिशियल रूप से सारा कुछ देख लिए। अब बात करते हैं यहाँ पर टोटल नंबर ऑफ सीट जो है 16,520 है, तो क्या 16,520 पदों पर भर्ती दी जाएगी? तो ऐसा नहीं है दोस्तों, जितना खाली सीट रहता है पूरे पर नहीं दिया जाता। भर्ती की बात करें तो यहाँ पर 12,000 पदों पर आएगी। 12,000 में बात करें तो 11,900 कुछ पदों पर भर्ती आएगी, इसमें 10-20 ऊपर नीचे रहेगा, 11,920, 930 इस तरह से पदों पर भर्ती होने वाली है। यानी 12,000 के लगभग पदों पर भर्ती होगी, 16,520 जिसमें से खाली है, यहाँ पर इतने पदों पर भर्ती होगी। फिर अगले साल 2023 लास्ट में हो सकता है भर्ती आए, नहीं तो 2024 में जो नया सीट क्रिएट किया जाएगा और जो पिछले दो साल तीन साल में पुलिसकर्मी रिटायर होंगे सभी को मिलाकर के फिर 2023-24 में भर्ती होगी। इस बार की भर्ती बहुत अधिक पदों पर है, इसलिए आप लोगों को सीरियस रूप से तैयारी करके हर हाल में एग्जाम निकाल लेना है। तो टेलीग्राम पर आप Success Planet लिखकर सर्च कीजिए, इस तरह से आ जाएगा। यहाँ पर आप देखिएगा डेली ये टॉपिक मिल रहा है, ये तीन दिन पहले का स्क्रीनशॉट है। आप जाइएगा लेटेस्ट में भी आप लोगों को पाँच तारीख छः तारीख का भी यहाँ पर इंपॉर्टेंट टॉपिक मिल जाएगा। और आप सभी एप्लीकेशन से भी जुड़ जाइए फटाफट और संपूर्ण तैयारी में अभी से लग जाइए, क्योंकि जब भर्ती आएगी तो तीन महीने का समय मिलेगा और कैसे तीन महीने बीत जाता है पता ही नहीं चलेगा। एक महीने तो फॉर्म भरिएगा, यही सब में निकल जाएगा। फिर इसके बाद एक महीने तैयारी कीजिएगा, अगले महीने एग्जाम डेट आ जाती है। एग्जाम डेट आने के बाद आप बहुत बेहतर तैयारी नहीं कर पाइएगा। तो इसलिए आप सभी फटाफट एप्लीकेशन से जुड़ करके टारगेट बैच ज्वाइन कीजिए और संपूर्ण तैयारी करके जो बिहार पुलिस का सपना है उसको पूरा कर लीजिए। अब बात करते हैं इस फॉर्म को कौन-कौन भरेंगे, एज का क्या कुछ कंडीशन रहेगा। तो एज जो काउंट किया जाएगा एक अगस्त 2022 से। तो यहाँ पर चलिए, यहाँ पर देख लीजिए पिछले साल का यहाँ पर देखिएगा तो यहाँ से आपको सब कुछ समझ में आ जाएगा। और यहाँ पर कब क्या काउंट किया जाएगा ये चीज़ आप लोगों को अपडेटेड के साथ बताने वाले हैं। क्वालिफिकेशन जो रखा जाएगा बारहवीं, अगर आप बारहवीं एक अगस्त 2022 तक पास है, परसेंटेज मार्क्स का कोई कंडीशन नहीं रहेगा। अगर आपका रिजल्ट बारहवीं का एक अगस्त 2022 तक आ गया है तो बिल्कुल आप इस फॉर्म भरने के लिए एलिजिबल है।
डेट ऑफ बर्थ की बात करें तो यहाँ पर कैटेगरी वाइज देख लीजिए। जनरल कैटेगरी के लिए है पच्चीस साल, मिनिमम सभी कैटेगरी में अठारह साल ही रहेगा। एक अगस्त 2022 को अगर आपका मिनिमम एज अठारह साल कंप्लीट है तो बिल्कुल आप फॉर्म भर सकते हैं। मैक्सिमम की बात करें पच्चीस साल जनरल कैटेगरी में, बी सी बी सी में सत्ताईस साल, बी सी बी सी में महिलाओं के लिए अट्ठाईस साल है, एस सी एस टी में तीस साल है। ये उम्र का कंडीशन हो गया। अब इसमें कोई अलग से आपको छूट नहीं दिया जाएगा। जनरल के लिए सिर्फ पच्चीस है, बी सी बी सी में पुरुष अभ्यर्थियों के लिए सत्ताईस साल है, बी सी बी सी में महिलाओं के लिए अट्ठाईस है, एस सी एस टी में मेल फीमेल दोनों के लिए तीस साल है। और ये जो काउंट किया जाएगा एक अगस्त 2022 तक, तो आपका जो भी डेट ऑफ बर्थ है निकाल करके देख लीजिए, एक अगस्त 2022 के अनुसार इस अकॉर्डिंग आ रहा है तो बिल्कुल आप फॉर्म भर पाइएगा। और ऑफिशियल नोटिफिकेशन में सारा कुछ दिया रहेगा। हाइट की बात करें पुरुष अभ्यर्थियों के लिए एक सौ पैंसठ सेंटीमीटर है, ई बी सी कैटेगरी में पुरुष के लिए एक सौ साठ है, एस सी एस टी में पुरुष के लिए एक सौ साठ है, बाकी अन्य कैटेगरी में सभी के लिए एक सौ पचपन सेंटीमीटर हाइट का कंडीशन रखा गया है। यहाँ से ये चीज़ भी क्लियर हो गया। और मेरिट जो बनेगा फिजिकल टेस्ट में मार्क्स के अनुसार सबसे पहले लिखित परीक्षा होगा। लिखित परीक्षा का syllabus अब 2020 से बिल्कुल चेंज हो गया, 2021 में बदलाव कर दिया गया। अब टेंथ लेवल का ही क्वेश्चन पूछा जाएगा। फॉर्म भरने के लिए क्वालिफिकेशन बारहवीं रहेगा, अगर आप बारहवीं पास है तभी भर सकते हैं, लेकिन एग्जाम में क्वेश्चन का जो लेवल रहेगा टेंथ लेवल, यानी बहुत ही नॉर्मल क्वेश्चन पूछा जाएगा। लगभग इसमें से पचहत्तर सही बनाइएगा, रिजल्ट आपका आसानी से हो जाएगा। निगेटिव मार्किंग कुछ भी नहीं है और आप अच्छे से तैयारी करके दीजिएगा तो अस्सी प्लस आप बना कर आइएगा और आसानी से आपका रिजल्ट होगा। साठ हज़ार अभ्यर्थियों का रिजल्ट दिया जाएगा, रिजल्ट बहुत अधिक दिया जाएगा। इसलिए दोस्तों आप अभी से सीरियस रूप से तैयारी में लग जाइए, बिल्कुल भी आपको इग्नोर नहीं करना इस भर्ती को, क्योंकि अब अगले साल हो सकता है नहीं भी भर्ती आए और आएगी भी तो इतना पद कभी भी नहीं रहेगा। अगर नंबर ऑफ पोस्ट अधिक अधिक कैंडिडेट का सिलेक्शन होगा, कट ऑफ कम जाता है एग्जाम में। और इस बार बहुत अधिक कैंडिडेट फॉर्म ही फिलअप करेंगे, पिछली बार बारह लाख किए थे, इस बार पंद्रह lakh plus candidate form fill up करेंगे। तो इसलिए आपको अभी से तैयारी में बेहतर तरीके से लग जाना है। तो यहाँ से आपको भर्ती के बारे में सारा कुछ समझ में आ गया। और यहाँ पर ये डाउट होगा कि ये भर्ती आएगी कब, तो भर्ती दोस्तों इसी महीने के लास्ट में आ जाएगी। दुर्गा पूजा के शुभ अवसर पर आप लोगों को खुशखबरी मिलने वाला है। आप, आप यहाँ पर देखिएगा तो विभाग की ओर से सारी प्रक्रिया यहाँ पर चल रही है, भर्ती हमें देना है, तो इसको लेकर सारा कुछ यहाँ पर हो रहा है। और यहाँ पर कितना क्या सीट खाली है इकतीस जुलाई 2022 के अकॉर्डिंग सारा कुछ यहाँ पर अपडेट किया गया है। और यहाँ पर ये चीज़ देखिएगा नंबर ऑफ पोस्ट के बारे में, तो यहाँ पर आप देख सकते हैं सोलह हज़ार पाँच सौ बीस total seat खाली है। तो इस तरह से यहाँ पर सोलह हज़ार पाँच सौ बीस सीट खाली है, ग्यारह हज़ार नौ सौ बीस पदों पर इसी महीने में भर्ती आ रही है। अगर थोड़ा बहुत देरी होता है तो अक्टूबर में दस पंद्रह तारीख तक हर हाल में भर्ती आ जाएगी। बस आपको अभी से तैयारी में लग जाना है। और आप लोग कमेंट करके बताइए क्या आप बिहार पुलिस नई भर्ती की तैयारी के लिए तैयार है, या फिर जब भर्ती आएगी उस समय से आप तैयारी शुरू कीजिएगा। आप में से किसका किसका सपना है कि इस बार हर हाल में बिहार पुलिस कांस्टेबल बनना है, तो आप सभी कमेंट करके ज़रूर बताइए। अगर आप सभी दोस्तों चैनल पर नए हैं तो फटाफट चैनल को सब्सक्राइब करके जुड़ जाइए।